Well guys welcome back to another video. So guys अगर आप लोग कोई होम थिएटर ढूंढ रहे हैं अपने लिए जिसे आप अपने पीसी में, लैपटॉप में, टीवी में या फिर मोबाइल के थ्रू चला सको, देन गाइस आज की इस वीडियो को पूरा जरूर देखना। यहाँ पर मैं आपको top five best home theatres बताने वाला हूँ जो कि आप अंडर टू थाउजेंड रुपीज में इजीली परचेज कर सकते हो। Some of them are two point one channel based home theatres and some of them are five point one. So दोनों ही तरह के होम थिएटर्स आपको लिस्ट में मिल जाएंगे एंड सभी की Best Buying Links भी नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने दे दी है। बट वहां जाने से पहले वीडियो को पूरा जरूर देखना। बाकी गाइस चलिए let's get started. Guys at number five आता है Zebronics का ZEB SW। अभी ये वाला जो होम थिएटर है 2.1 चैनल पे आता है। देखने में काफी नॉर्मल सा है। इसका जो सब वूफर है वो थोड़ा ज्यादा बड़ा है एक नॉर्मल सब वूफर से। बाकी साइड में आपको वॉल्यूम लॉकर्स वगैरह दिया हुआ है, मतलब इसका जो साइड है वही इसका फ्रंट बना हुआ है। आपको यूएसबी इनपुट का सपोर्ट, ऑक्सीन का सपोर्ट मिल जाएगा। सभी कंट्रोल्स आपको नीचे सब वूफर पे दिए हुए हैं। दो छोटे छोटे स्पीकर हैं। बाकी ये जो होम थिएटर है बिल्ट इन एफएम के साथ आता है, आप चाहो तो इसमें एफएम भी चला सकते हो। स्पीकर फ्रीक्वेंसी की बात करूं तो आपको फोर्टीन वॉट्स का टोटल आउटपुट मिलेगा इस वाले होम थिएटर से एंड अराउंड 40 हर्ट्ज तक की फ्रीक्वेंसी ये सपोर्ट करता है। बाकी इसमें थ्री पॉइंट फाइव एम का सपोर्ट मिलता है जिसके थ्रू आप सभी पॉसिबल डिवाइसेस में इसको कनेक्ट कर सकते हो। साउंड इसका ठीक ठाक है, इतना अच्छा नहीं है, बट अगर आपका प्राइस बहुत कम है, लाइक आप सत्रह सौ अठारह सौ रुपए में कोई होम थिएटर परचेज करना चाहते हो ना, वहां पर ये ठीक है। और अगर आपको 2.1 चैनल ही चाहिए, आपको ज्यादा साउंड नहीं चाहिए, वहां तक ये होम थिएटर सीमित है, एकदम ठीक है। बट इससे ऊपर अगर आप एक्सपेक्ट करते हो साउंड काफी अच्छी, वो आपको इससे नहीं मिलेगी। उसके लिए मैंने लिस्ट में और होम थिएटर्स आपको बताए हैं। By the way guys, link सभी होम थिएटर्स का डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वहां से जाके आप इन्हें चेकआउट कर पाओगे। जैसे कम्स नंबर फोर जो कि IKALL का आई के फोर जीरो वन आता है। अभी ये जो होम थिएटर है ना 4.1 चैनल के साथ आता है, जो कि आपको काफी सुपर्ब साउंड प्रोवाइड कर देता है। सबसे पहले इसमें आपको एफएम का सपोर्ट मिल जाएगा, ऑक्स इनपुट का सपोर्ट मिल जाएगा एंड उसके अलावा यूएसबी का सपोर्ट भी मिल जाएगा। तो आप इसमें पेन ड्राइव वगैरह भी लगा सकते हो। सभी कंट्रोल सामने फ्रंट में देखने को मिल जाएंगे आपको सब वूफर पे। एंड इसका जो साउंड है ना वो लिटरली काफी अच्छा मिल जाता है। टोटल जो साउंड है ना वो अराउंड सिक्सटी वॉट्स का मिलता है, तो काफी ज्यादा हैवी साउंड मिल जाएगा आपको। स्पीकर से आपको टेन वॉट का सपोर्ट मिलता है एंड जिसका सब वूफर है ना वो ट्वेंटी वॉट्स का आता है। मेनली आप फोर्टी हर्ट्ज से लेके टू हंड्रेड हर्ट्ज तक की साउंड इसमें सुन पाओगे। रिमोट भी आपको मिल जाता है एंड यस, ये वाला जो होम थिएटर है ना ब्लूटूथ अनेबल के साथ आता है, आप इसको ब्लूटूथ के थ्रू कनेक्ट कर सकते हो। वारंटी आपको इसके साथ वन ईयर मिलती है IKALL की तरफ से। प्राइस की बात करूं तो अराउंड नाइनटीन हंड्रेड रुपीज के आसपास इसका प्राइस है। कई बार आपको ये सत्रह सौ अठारह सौ में भी मिल जाता है। तो ओवरऑल अगर आप अपने टीवी के लिए कोई होम थिएटर ढूंढ रहे हो ना, वहां पर तो ये बेस्ट है, बट फॉर पीसी पर्पज ये मेरे को इतना अच्छा नहीं लगा। नॉर्मली आप गाने वगैरह सुन सकते हो, मूवीज वगैरह देख सकते हो, उसके लिए सही है। बाकी सस्ते प्राइस में आपको थोड़ी अच्छी चीज चाहिए उस हिसाब से भी काफी ठीक है। बाकी वन ईयर वारंटी आपको इसके साथ भी देखने को मिल जाती है।
Here comes number three जो कि Tronica King की तरफ से आता है। अभी ये जो होम थिएटर है ना आपको 5.1 चैनल के साथ मिलेगा एंड यहाँ पर आपको ब्लूटूथ का सपोर्ट भी मिल जाएगा। बाकी एफएम, पेन ड्राइव वगैरह सब लगा सकते हो, आप इसको ऑक्स सपोर्ट के थ्रू भी चला सकते हो। 40 वॉट्स का आपको टोटल पावर आउटपुट मिलता है। तो साउंड का जो एक्सपीरियंस है ना इसका, बेस वगैरह इतना अच्छा नहीं आएगा। बाकी स्पीकर्स की जो ऑडियो क्वालिटी है वो भी इतनी सही नहीं है जितनी आपको बाकियों में मिल जाएगी आने वाली लिस्ट में, बट टीवी के हिसाब से काफ़ी सही है। बाकी पीसी के लिए भी ठीक है क्योंकि इसके जो स्पीकर्स है काफ़ी छोटे आते हैं, रखने में इजीली आ जाते हैं एंड आपको ब्लूटूथ का सपोर्ट मिल ही रहा है तो आप इसको फोन से भी चला सकते हो। बिल्ड क्वालिटी भी इसकी ठीक ठाक मिलती है, प्लास्टिक बॉडी आती है, स्पीकर्स की जो बॉडी है वो भी। बाकी जो बूफर है वो आपको वुडन में मिलता है। सामने की तरफ एलईडी मिल जाएगी आपको वॉल्यूम लॉकर पे। बाकी आप इसके बेस को मैनेज कर सकते हो, कम ज्यादा कर सकते हो। इनबिल्ट एफएम एंड बाकी चीजों का सपोर्ट मिल जाएगा। प्राइस इसका अराउंड टू थाउजेंड रुपीज है, वन ईयर आपको वारंटी भी मिल जाती है। गाइस नंबर टू पे आता है F&D का F210X, जो कि आपको काफी मैसिव परफॉर्मेंस एंड साउंड देता है। लिटरली इसकी जो साउंड क्वालिटी है ना वो काफी अच्छी है एंड बहुत ही ज्यादा प्रीमियम एंड एलिगेंट डिजाइन में आपको ये देखने को मिलते हैं। स्पीकर्स की अगर मैं आपसे बात करूं तो काफी छोटे एंड अलग ही यूनिक डिजाइन में मिलेंगे। बाकी जो सब वूफर है ना उसका डिजाइन भी काफी अच्छा आता है। ये 2.1 चैनल के साथ आते हैं। बाकी इस वूफर में आपको ज्यादा कुछ फंक्शंस नहीं मिलेंगे, but due to brand value and इसका जो साउंड है ना उसकी वजह से ये आपको नंबर टू पे दिखते हैं। वैसे इसमें आपको ब्लूटूथ का सपोर्ट तो मिल ही जाएगा एंड जो पावर आउटपुट है वो अराउंड 15 what मिलता है। साउंड आपको ठीक ठाक मिलेगा। अगर आप पीसी के लिए कोई होम थिएटर लेना चाहते हो ना छोटा, जिसको आप इजीली रख सको, पोर्टेबिलिटी हो, ब्लूटूथ के थ्रू चला सको, तब आप इसको ले सकते हो। बट फॉर टीवी पर्पज ये इतना अच्छा नहीं है जितनी अच्छी परफॉर्मेंस आपको आई कॉल एंड Tronica वाले दे देंगे। बाकी वन ईयर वारंटी भी आपको मिल जाएगी। ब्लूटूथ की जो रेंज है वो भी काफी ठीक है, अराउंड टेन टू फिफ्टीन मीटर्स मिल जाती है आपको। आप इसमें यूएसबी कार्ड रीडर को भी लगा सकते हो एंड एफएम का सपोर्ट भी है, बट यहाँ पे सबवूफर पे कोई कंट्रोल नहीं दिया गया, आप इसको रिमोट के थ्रू कंट्रोल कर सकते हो। बाकी इसका जो प्राइस है वो अराउंड एटीन हंड्रेड रुपीज है। तो अगर आपका बजट भी कम है और आपको 2.1 चैनल का ही चाहिए, आपको ज्यादा हैवी नहीं चाहिए, तब आप इसको देख सकते हो। काफी अच्छा होम थिएटर आता है। Guys here comes number one, जो कि आपको Zebronics का बी टी ट्रिपल फोर मिलता है। अभी ये एक 4.1 चैनल वाला होम थिएटर है, बट लिटरली गाइस ये जो होम थिएटर है ना काफी अच्छी परफॉर्मेंस देगा आपको। आपको फ्रंट में कुछ आरजीबी लाइट्स देखने को मिल जाएगी सब वूफर पे एंड जो स्पीकर है चार तरह के आपको स्पीकर मिलते हैं, सभी में आपको आरजीबी लाइट मिलती है। सभी स्टैंडर्ड कंट्रोल्स आपको होम थिएटर के सामने मिल जाते हैं। आप इसमें पेन ड्राइव वगैरह लगा सकते हो एंड ब्लूटूथ अनेबल्ड आते हैं, आप इसको ब्लूटूथ के थ्रू चला सकते हो। बाकी बिल्ट इन एफएम वगैरह सभी चीजें मिल जाती हैं एंड जिसका आउटपुट है ना वो आपको 20 वॉट्स का तो सबवूफर से मिलता है एंड 10 वॉट्स ईच स्पीकर आपको मिल जाता है, यानी अराउंड 40। तो टोटल जो आउटपुट है वो आपको 60 वॉट्स का मिल जाएगा। ओवरऑल इसकी जो साउंड क्वालिटी है ना आज के सारे होम थिएटर्स में सबसे बेस्ट साउंड क्वालिटी देने में ये वाला होम थिएटर कैपेबल है। तो आप इसको टीवी के लिए कंसिडर कर सकते हो, पीसी के लिए भी कंसिडर कर सकते हो अगर आपको गेमिंग सेटअप टाइप कुछ आरजीबी कलर्स वगैरह वाला होम थिएटर चाहिए वहां पर। बाकी ब्लूटूथ का सपोर्ट भी है तो आप फोन वगैरह से भी इसको कंट्रोल कर पाओगे एंड ऑक्स इनपुट के थ्रू आप हर जगह इसको चला ही सकते हो। प्राइस की बात करूं तो अराउंड ट्वेंटी फोर हंड्रेड रुपीज इसका प्राइस है, बट लिटरली सेल्स में या फिर नॉर्मली इसका जो प्राइस है ना काफी कम मिल जाता है आपको कई बार 2000, 2100 पे भी आ जाता है। एक साल की वारंटी आपको जेब्रोनिक्स की तरफ से मिल जाएगी एंड 2000 रुपीज में द बेस्ट ऑप्शन है। अगर आपको कोई मल्टीपर्पज होम थिएटर चाहिए आप इसके साथ इजीली जा सकते हो। भाई गाइस सभी होम थिएटर्स की बेस्ट बाइंग लिंक्स डिस्क्रिप्शन में दे चुका हूँ, वहां से जाके आप चेकआउट कर लेना। एंड गाइस मैं आपको बता दूं, अगर आप पीसी के लिए कोई होम थिएटर चाहते हो, आपको ज्यादा स्पीकर्स नहीं चाहिए तो F&D या फिर जेब्रोनिक्स का नंबर फिफ्थ वाला आप देख सकते हो। अगर आपको बेस्ट ऑप्शन चाहिए तो Zebronics B T triple four is the best option for you. And TV के लिए कोई देख रहे हो ना तो नंबर थ्री एंड नंबर फोर पे जो मैंने आपको बताया वो दोनों भी काफी अच्छे हैं। एंड अगर आपका बजट थोड़ा ज्यादा है तो आप जेब्रोनिक्स वाला भी देख सकते हो। सो गाइस आज की इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है ना तो इसको लाइक करना, नीचे कमेंट्स में मेरे को बताओ कौन सा होम थिएटर में से छूट गया जो इस लिस्ट में हो सकता था। बाकी गाइस मैं मिलता हूँ आप लोगों से जल्दी किसी नई वीडियो में किसी नए गैजेट के साथ में।